गोइंग स्ट्रॉन्ग प्लेलिस्ट में आज हमारा इंटरव्यू हो रहा है मिसेस मोहसिना किदवई जी से। आ, ये जाहिर नहीं होता कि वो इक्यानवे इयर्स की हैं और बहुत सालों से, छः सात दशक से वो देश की पॉलिटिक्स में एक्टिव रही हैं। उन्होंने सक्रिय योगदान दिया है और अभी कुछ दिन पहले ही my life in Indian politics में उनका आत्मचरित कहें या ऑटोबायोग्राफी कहें, रेमिनिसेंसेस कहें, ये बहुत ही दिलचस्प तरीके से उन्होंने पॉलिटिक्स में जब वो आई नाइनटीन सिक्सटी और उससे पहले और उसके बाद किस तरह से उन्होंने देश में, देश के बाहर घटनाक्रम देखे, अपना योगदान दिया। कांग्रेस में बहुत इम्पॉर्टेंट पोस्ट पर रहीं, वर्किंग कमेटी और ए आई सी सी की मेंबर्स रहीं। गवर्नमेंट में उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट में और यूनियन कैबिनेट में बहुत जिम्मेदारी के ओहदे और पोर्टफोलियोस की जिम्मेदारी निभाई। मिसाल के तौर पर family minister for health and family welfare, minister for transport, और इस तरह की जिम्मेदारियां उन्होंने बखूबी निभाई। तो आज उनसे बातचीत करते हुए मैं ये जानना चाहूँगा कि इस किताब में भूतपूर्व रक्षा मंत्री और केरल के मुख्यमंत्री ए के एंटनी साहब ने मोहसिना जी के बारे में लिखा है कि जब वो कांग्रेस की वर्किंग कमेटी में जब भी बोलती थीं तो उनकी आवाज़, वो क्या कह रही हैं, सब लोग बहुत चुपचाप और ध्यान से सुनते थे। तो मैं ये जानना चाहूँगा क्या वजह है कि उन्होंने इस तरह के अल्फाज लिखे।
देखिए, मैं तो ये कहूँगी कि ये तो <clears throat> एंटोनी जी ने जो मेरे बारे में लिखा है, मैं उनकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ऐसे जुमले मेरे लिए इस्तेमाल किए।
जी जी जी
मैं असल में देखिए, मैं जब भी बात करती हूँ तो बिल्कुल सफाई के साथ करती हूँ, वो चाहे किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे वो बात अलग है, लेकिन मैंने कभी भी कांग्रेस के इंटरेस्ट के अलावा बात नहीं की और हमेशा मैंने ये चाहा कि कांग्रेस और आगे बढ़े और आगे बढ़े, और बढ़ाने वाले हम ही लोग हैं, कांग्रेसमैन हैं। तो इसलिए मैंने एंटनी जी ने बड़ी मेरे लिए वो किया। लेकिन मैं समझती हूँ कि जब आप कोई ज़िम्मेदारी की बात करेंगे और लोग उसको ज़रूर दिलचस्पी से सुनेंगे कि आपकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं।
जी।
हम लोग वर्किंग कमेटी में थे और हम लोग ये चाहते थे कि भाई हमारी ज़िम्मेदारी ज़्यादा है ना,
जी
पार्टी को आगे बढ़ाने में या उसको और प्रोजेक्ट करने में, तो हम लोगों का ज़्यादा उसमें हम लोगों को उसके बारे में कहना चाहिए और सोचना चाहिए।
ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, आपने कहा कि हर वक्त आपको पार्टी को आगे ले जाना ये आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात थी, इसकी अहमियत थी। बहुत अच्छा। और इस वीडियो में एक सवाल मैं और करना चाहूँगा। इस किताब में मैंने देखा कि एक वाक़या बयान किया गया है जो कि आज़ादी के पहले के वक्त का है और उत्तर प्रदेश में हैदरगढ़ तहसील से ताल्लुक़ रखता है, और तब शायद कांग्रेस की मेंबरशिप चार आने में मिलती थी, लेकिन उसके लिए अप्लाई किया कोई साहब ने जो ठेकेदार या कॉन्ट्रैक्टर थे, जो कि उस वक्त के रूल्स के मुताबिक शायद ये अलाउ नहीं था, और ये मामला पहुंचा महात्मा गांधी और पंडित नेहरू की वहाँ तक और इसकी तफ्तीश हुई और बाद में मेंबरशिप रद्द कर दी गई। ये क्या किस्सा था, एक तो मैं ये जानना चाहूँगा और दूसरा उससे आगे ये भी जानना चाहूँगा कि वो जो मापदंड उस समय के थे वो शायद अब सोचे भी नहीं जा सकते, तो ये वैल्यू सिस्टम में ऐसी तब्दीली कैसे हो गई?
देखिए, वैल्यूज़ में तो बहुत फ़र्क आ गया है सिंह साहब, बहुत फ़र्क आ गया है। और वो इसलिए आया है कि उस वक्त के मापदंड जो थे वो अकॉर्डिंग टू कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में थे।
जी।
वो जो कॉन्स्टिट्यूशनली सही होता था वो लोग उसी को देखते थे। उस वक्त जो कांग्रेस का कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें जो चीज़ें थी उन्हीं के मुताबिक काम करते थे और हर वर्कर को ये हक था कि महात्मा गांधी तक पहुँचे। तो एक वर्कर ने उस वक्त तो पोस्ट कार्ड चलते थे, तो उस पोस्ट कार्ड पे लिख के उनको भेज दिया, अब आपकी कांग्रेस में कौन रहेगा, इसलिए कि अब आप ठेकेदारों को मेंबरशिप देने लगे। और ये जो आप फरमा रहे हैं वो ठीक है बिल्कुल कि उसमें नहीं था कि ठेकेदारों को नहीं दिया, उस वक्त की ठेकेदारी क्या होती थी, लेकिन फिर भी उसूल था एक। तो वो जो था तो उन्होंने वो ख़त पहुंचा महात्मा गांधी के पास, वो पोस्ट कार्ड।
जी।
और उन उस वक्त मेरे ससुर साहब जो थे जमीलुर रहमान किदवई, वो भी फ्रीडम फाइटर थे, तो वो ज़िले के अध्यक्ष थे और नेहरू जी जनरल सेक्रेटरी थे।
जी। जी।
तो महात्मा गांधी ने वो पोस्ट कार्ड नेहरू जी को भेजा और कहा कि ये तुम अपने अध्यक्ष को कहो कि वो जाए। अब उस वक्त आप सफ़र जानते, इक्के और तांगे पे सफ़र होता था, कोई बस बस का सवाल ही नहीं था। तो इन हमारे ससुर साहब ने कहा, जमील साहब ने, कि मैंने टाल गया, मैंने कहा कौन जाए बाईस चौबीस किलोमीटर जाके और इसकी तहकीक करे। तो कहने लगे पंद्रह दिन नहीं गुजरे थे कि देखिए याद कितना रहता था उस वक्त वर्कर की बात, कि नेहरू उनका नेहरू जी की फिर चिट्ठी आई पोस्ट कार्ड कि भाई महात्मा जी कह रहे हैं, गांधी जी कह रहे हैं कि अगर तुम्हारा ज़िले का अध्यक्ष इतना ही निकम्मा और नाकारा है, तो जवाहरलाल तुम खुद जाओ उसकी तहकीक के लिए।
जी।
ये एक मेंबरशिप की की के लिए इतनी अहमियत थी, इतनी अहमियत थी कि कांग्रेस का मेंबर होना ही अपने आप में एक बहुत फ़ख्र की बात थी।
के लिए इतनी अहमियत अहमियत दी गई। तो ये क्या वजह है कि वैल्यू सिस्टम में ये चेंज हो गया? इसके लिए क्या किसकी जिम्मेदारी है?
देखिए, जिम्मेदार तो हम ही लोग हैं ना।
जी।
हमने उन वैल्यूज़ को बहुत घटा दिया, बहुत घटा दिया, जबकि कांग्रेस में सिवाय वैल्यूज़ के और उसके आइडियोलॉजी के बाकी जो लोग आते हैं, हम मैं तो समझती हूँ कि मैं कम से कम तो आइडियोलॉजी के साथ हूँ।
जी। जी जी।
और ये ये चीज़ है कि आज कल की जो वैल्यूज़ हैं वो इसलिए चेंज हो रही हैं कि अब ना कोई कॉन्स्टिट्यूशन जानता है, ना कोई ए, उसके आइडियोलॉजी जानता है।
जी।
अब तो जो कांग्रेस का मेंबर है उसको सिर्फ पोस्ट चाहिए, ओहदा चाहिए, तो ये बहुत बड़ा फ़र्क हो गया है।
जी। जी। ये आपने बिल्कुल सही फरमाया, लेकिन मैंने ये भी देखा कि जैसे जब आप पार्टी में इंचार्ज थीं और इसी किताब में मैंने पढ़ा कि कहीं पर निर्मल खत्री आपसे मिलने आए तो आपने समझ लिया कि इस शख्स में पोटेंशियल है और आपने उनको सीट दिलवाई और वो जीते।
जीते।
तो ये शायद आपकी नज़रों में ये था कि आपको लगा कि इसमें लीडरशिप का माद्दा है, और तो ये भी बहुत बड़ी चीज़ है जो उस वक्त।
जी जी।
जी।
देखिए, हम लोग क्या करते थे कि हम लोग ये देखते थे उस वक़्त हर इलेक्शन में कम से कम पचास बच्चे हम निर्मल खत्री जैसे निकाल लेते थे, इसलिए कि फर्स्ट टाइमर, और जिनको आगे बढ़ना चाहिए, जिनमें पोटेंशियल होता था, जिनमें आ, मतलब समझदारी होती थी, उनको हम छांट के अलग कर लेते थे, फिर उनको मुख्तलिफ जगहों पे फिट कर देते थे कि वो आगे बढ़ें।
फर्स्ट टाइमर्स। जी। जी। ये बहुत ज़रूरी चीज़ थी, उनको एनकरेज किया जाता था।
जी, बहुत ज़रूर। अगर आप पार, मतलब पार्टी के अंदर और आगे बढ़ना चाहते हैं तो नौजवानों ही के ज़रिए तो बढ़िएगा, और नौजवानों ही को समझाने के लिए और बताने के लिए मैं एक और चीज़ आपको बताऊं कि राहुल गा, राजीव गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थे, हम लोग सब उनके साथ, तो उन्होंने क्या किया, कहा कि मैं अट्ठारह बरस के बच्चे को वोटिंग राइट दूंगा।
बहुत सही बात है। जी। जी।
तो हम लोग सभी खिलाफ थे कि अट्ठारह बरस का बच्चा क्या जानता है, समझता है, जिस मेच्योरिटी नहीं यार, राइट।
जी, मैच्योरिटी नहीं है। जी।
तो फिर हम लोगों ने सब ने मुखालफत की, लेकिन राहुल जी का जवाब आप सुनिए।
जी।
उन्होंने कहा भाई कोई वक्त मैं जानता हूँ कि आज के बच्चे कुछ बहक सकते हैं क्योंकि सब किस्से जगह शुरू हुए, तो मैं ये समझता हूँ कि भाई कोई वक्त तो ऐसा आएगा कोई मसला तो ऐसा है कहीं पे तो कहीं ये रुकेगा। किस किस के जिस दिन देश के नौजवानों को देश की जिम्मेदारी समझ में आएगी कि ये देश की जिम्मेदारी हमारी है।
जी
आज वो बच्चे हैं लेकिन कल आने वाले वक्त में वो हुक्मरान होने वाले, तो उनको ये महसूस तो होना चाहिए कि भाई हमारे कि बहुत कि आखिर देश के नौजवानों के को कब ये समझ में आएगा, उनको ये ख्याल कब आएगा कि वो देश के ज़िम्मेदार हैं।
बहुत सही है, उन पर एतबार करना चाहिए, एतबार करना चाहिए।
एक बार उनके ऊपर भरोसा करके, इतना बड़ा भरोसा कि सब मुखालिफ थे पूरी कैबिनेट, लेकिन वो उन्होंने कहा कि नहीं मैं मुझे करना है।
जी बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर हमारा पहला वीडियो ख़त्म होता है। अगले वीडियो में अब हम उन्नीस सौ अस्सी में आजमगढ़ के एक इलेक्शन के बारे में बात करेंगे। शुक्रिया।